मायावती को जिंदा रखना वोटर लोगों का वैसे ही होगा जैसे आरपीआई को जिंदा लोगों ने रखा।
जी।
तो आरपीआई से सबक लेकर मायावती का भी बंदोबस्त कर देना चाहिए जैसे कांशीराम जी ने किया था।
हम्म, हम्म।
आरपीआई को छोड़कर उन्होंने एक नया आंदोलन खड़ा किया, सफल करके दिखाया।
जी।
अभी मायावती वही काम कर रही जो आरपीआई के लोग अवरोध खड़ा करने का काम करते थे, टांग अड़ाने का।
हम्म, हम्म।
अभी मायावती का रोल केवल टांग अड़ाने का रह गया, अभी उसकी कोई सफलता नहीं। प्रधानमंत्री तो बहुत दूर की बात है, उसके तो सारी सारी जमानतें जब्त हो गई।
जी। जी।
एक भी एक एमएलए आया था वो भी छोड़ के चला गया।
हम्म, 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 हम्म। तो मतलब आप मानते हैं कि राजनीतिक रूप से वो परिपक्व नहीं है जैसी होनी चाहिए, उनके, उनका जो, अ, जैसा मान, जैसा मान्यवर
मायावती को मायावती को हमेशा एक मेंटोर चाहिए।
जी।
कांशीराम जी के निगरानी नियंत्रण में ही मायावती की राजनीति आगे बढ़ी,
हम्म, हम्म।
ये है।
जी।
क्योंकि मैं तो बामसेफ का बुनियादी कार्यकर्ता हूं, तो मैं जानता हूं ना सारी चीजें।
तो आप मेंटोर हो सकते हैं।
हाँ?
आप मेंटोर हो।
नहीं नहीं, मायावती का राजनीति समाप्त हो गया है। बामसेफ न है पितृपक्ष,
हम्म।
वो मेरे पास है
जी।
और मैं कह रहा हूं बामसेफ मायावती का मामला समाप्त हो गया।
नहीं तो आप सलाह देकर और अच्छा कर सकते हैं, मुझे, अ, मतलब मेरा कहना
मायावती को सलाह देने के लिए मायावती अब उस स्थिति में है नहीं कि उसको सलाह दिया जाए, उसका कोई योग अभी है नहीं।
जी।
मायावती को अगर कुछ किया जाए आंदोलन की तरफ से, उसको समाप्त कर देना चाहिए। जैसे हम आरपीआई के लोगों को, आरपीआई जो है ना महाराष्ट्र में, तो आरपीआई को समाप्त करना आम्बेडकरी फुले शाहू आम्बेडकरी आंदोलन को आगे बढ़ाने का रास्ता है।
जी, जी, जी।
आरपीआई को समाप्त करना, इतना खुलकर तो किसी की औकात नहीं बोलने की, मैं बोल सकता हूं।
जी, जी, जी। हम्म,
क्यों? क्योंकि मेरा कोई दुर्भावना नहीं है। आरपीआई आरपीआई का मतलब आम्बेडकर नहीं है। आरपीआई एक टूल है, आरपीआई एक साधन है, वो कोई और भी साधन हो सकता है फुले शाहू आम्बेडकर के आंदोलन को आगे बढ़ाने का।
जी।
आंदोलन आगे बढ़ना जरूरी है, टूल आगे बढ़ना जरूरी नहीं है।
तो फिर
उस ऑब्जेक्टिव को पूरा करना जरूरी है जिस ऑब्जेक्टिव के लिए बाबा साहब आम्बेडकर ने यह टूल बनाने की कोशिश की, वो उन्होंने नहीं बनाया। आरपीआई तो बाबा साहब ने बनाया नहीं। तीन अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तावन को आरपीआई बनी, पता है आपको?
हम्म, हम्म।
बाबा साहब आम्बेडकर के मृत्यु के बाद।
जी।
बाबा साहब आम्बेडकर संस्थापक नहीं है, आरपीआई के आइडिया के जनरेटर हो सकते हैं, उन्होंने आइडिया जनरेट की थी।
हम्म, तो आपको लगता है कि अब बहुजन समाज का कोई प्रधानमंत्री बन ही नहीं सकता, या फिर बाबा आम्बेडकरी कोई व्यक्ति प्रधानमंत्री बन ही नहीं सकता, क्योंकि सारे लोग खत्म हो चुके हैं, आरपीआई भी खत्म हो गई, बीएसपी भी खत्म हो गई, आप बनना नहीं चाहते?
इस देश में हम लोग इतना विशाल आंदोलन हमने खड़ा किया हुआ है, तो हमारे लोगों के द्वारा केंद्रीय सत्ता पर हमारे लोग जाए, इसके लिए तो हम सारा समाज तैयार कर रहे हैं। और 2030 तक कोई भी सरकार दिल्ली में हमारे सपोर्ट के बगैर नहीं आएगी।
जी।
हमारे सपोर्ट होगा वही आएगी 2030 तक।
जी।
देखो 2024 में लोकसभा के चुनाव है, 2029 को लोकसभा के चुनाव है, इसलिए 30 बता रहा हूं।
हम्म, जी।
2030 तक हम इतनी संगठनात्मक शक्ति या इतना जनसमर्थन हासिल कर लेंगे। अभी बामसेफ के संगठनात्मक कार्य को करने का कार्य जो है, अभी हम लोग उसको अब दूसरे तरीके से कर रहे हैं। अभी आंदोलन की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं।
जी। जी।
अभी हमारा सेकंड फेज चल रहा है आंदोलन। और आंदोलन के बारे में यह कहा जाता है, power is a product of successful struggle. Assam में प्रफुल्ल कुमार मोहंता ने आंदोलन चलाया, मुख्यमंत्री बन गया, वो विद्यार्थी था।
जी जी जी। जी।
केजरीवाल दिल्ली में आंदोलन किया अन्ना का, मुख्यमंत्री हो गया। जवाहरलाल नेहरू और गांधी ने आजादी का आंदोलन किया, 15 अगस्त को प्रधानमंत्री हो गया।
जी।
तो power is a product of successful struggle,
हम्म,
ये बड़ा सिद्धांत, परखा हुआ सिद्धांत है।
जी।
मैं वही आंदोलन कर रहा हूं। अगर कमिश्नर को कंट्रोल नहीं हुआ तो देश चलाने वाले लोग क्या नरेंद्र मोदी या फडणवीस आकर कंट्रोल करता है क्या आंदोलन? फडणवीस होम मिनिस्टर है, उसका कमिश्नर आंदोलन को कंट्रोल नहीं कर पाया तो वो मेरे को क्या कंट्रोल कर लेगा?
तो तब तक तो
तो इसीलिए झूठा प्रोपेगेंडा कर रहा है कि नहीं माओवादियों का हमारे पास इनपुट है। मैं चुनौती देता हूं फडणवीस को, तुम 48 घंटे के अंदर, कल मैंने ये कहा था, तुम इसका इनपुट जो सबूत के साथ बताओ, नहीं तो तुम्हारे खिलाफ एक तो डेफेमेशन का केस, क्रिमिनल केस भी दायर कर दूंगा, और ये S C S T N T का महत्वपूर्ण राष्ट्रीय संगठन है, उसको आधार बनाकर फडणवीस पर एट्रोसिटीज की भी केस डाल दूंगा।
जी।
अब मैंने सुप्रीम कोर्ट के लॉयर को लगा दिया है, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के लॉयर को इस काम के लिए कि जांच करो ये कौन से फ्रेमवर्क में बैठता है, फडणवीस के ऊपर भी डालना है, वो डाल देंगे। अगर, अगर मान लो पुलिस वाले नहीं डालते तो मैं हाई कोर्ट से ऑर्डर लाऊंगा, सुप्रीम कोर्ट से ऑर्डर लाऊंगा।
जी।
मेरे को सुप्रीम कोर्ट में जो वकील लड़ते हैं ना, पैसा थोड़ा देना पड़ता है। मैं ही वकीलों से चंदा लेता हूं, मैं वकीलों को पैसा नहीं देता।
जी।
हमारा वकीलों का भी ऑल इंडिया का संगठन है।
जी।
तो आपने फडणवीस जी को डायरेक्ट अभी चैलेंज किया हुआ है कि अगर उन्होंने माओवादी कहा है तो उसका सबूत लाएं वो।
फडणवीस छोटा नेता है भाई, स्टेट लेवल का।
जी जी। हम्म,
Waman meshram राष्ट्रीय स्तर का है,
हम्म।
फडणवीस छोटा नेता है। <laughs> आप लोगों को बहुत बड़ा लगता होगा।
जी, अच्छा जी। अच्छा, ए-, एक बात बताएं कि आपने कहा कि 30 तक के सब कुछ बदल जाएगा, ईवीएम बदल जाएगी, ले, जबकि बीजेपी ने तो 47 तक का प्लान बना रखा है।
हमारा ये कहना है, नहीं प्लान बनाना गलत नहीं है, क्योंकि प्लान बनाने के आधार पर ही तो आगे बढ़ सकते हैं ना, प्लान बनाकर ही आगे बढ़ सकते हैं।
जी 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 जी
तो उन्होंने प्लान बनाया, वो संगठन का प्लान है, वो बराबर है वो। तो अपोजिशन के भी लोग हैं, वो भी प्लान बनाकर ही कर रहे हैं।
जी
और जिस तरीके से आ, सारे देश भर में तमाम अपोजिशन पार्टी के नेताओं के विरोध में सीबीआई लगाना, ईडी लगाना, कल लालू प्रसाद यादव जी के खिलाफ भी आ, ये कर देना, और मतलब 10 साल पहले का मामला अभी खोल देना, ये अपने आप में इस सबूत सिद्ध करता है कि नरेंद्र मोदी को ऐसा लगता है 2024 का चुनाव वो नहीं लड़ सकते, मतलब नहीं जीत सकते।
हम्म हम्म जी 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 हम्म जी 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 इसलिए
ये इस बात के सबूत है। और मैं आपको बताता हूं कि अगर हम लोग समर्थन दे दे, बहुत बड़ा राष्ट्रीय संगठन कैडर बेस,
हम्म हम्म
अपोजिशन पार्टी के पास क्राउड बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, बीजेपी के पास कैडर बेस आरएसएस है, अपोजिशन के पास कोई कैडर बेस ऑर्गेनाइजेशन नहीं है जो राष्ट्रीय स्तर पर सपोर्ट दे सके और आरएसएस को काउंटर कर सके।
जी
मेरे पास है।
जी जी जी
अब मैं मैदान में अगर सपोर्ट में उतर जाऊं कैडर बेस ऑर्गेनाइजेशन के साथ में, तो आरएसएस की भरपाई हो जाएगी।
जी।
बीजेपी की भरपाई करने के लिए वो अपोजिशन रेडी है, तैयार है, उनके पास समर्थन है। अभी सर्वे रिपोर्ट आया कि अगर अभी चुनाव हो तो 36% वोट बीजेपी को पड़ेंगे, 64% वोट जो है अपोजिशन को पड़ेंगे।
हम्म हम्म
अपोजिशन की कमजोरी यह है कि सारा अपोजिशन इकट्ठा होकर चुनाव लड़े, ऐसी संभावना नहीं है।
जी जी।
हमारी कोशिश यह है कि पवार साहब जैसे जो लोग हैं वो इस बात के लिए ज्यादा क्रेडिबल तरीके से इस गठबंधन को, महागठबंधन को, विशाल महागठबंधन को निर्माण करने का काम करें।